नमस्कार दोस्तों, मोदी राज में हिंदुत्ववादी ब्रिगेड के हौसले अब इतने बुलंद हैं कि वही तय करते हैं कि किस शहर में कौन कलाकार अपना शो करेगा, कौन नहीं, कौन कॉमेडियन उनके शहर में किसी स्टेज पर परफॉर्म करेगा, कौन नहीं। कई फिल्मों के बॉयकॉट की मुहिम के बाद अब बात इतनी आगे बढ़ गई कि आलिया भट्ट और रणवीर को उज्जैन में महाकाल के दर्शन तक से रोक दिया गया। सत्ता की सरपरस्ती के दम पर यह हिंदुत्ववादी और हिंदुत्ववादियों का ब्रिगेड कायदे कानून को ठेंगे पर रखता है और जब तक अपनी ताकत की नुमाइश करता रहता है। ऊपर मोदी बैठे हैं, नीचे कहीं शिवराज हैं, कहीं योगी हैं, कहीं खट्टर हैं, कहीं हेमंत विश्व शर्मा हैं, कहीं बोम्मई। यानी ऊपर से नीचे तक जब सब अपने ही हों तो डर किस बात का। वो कहते हैं ना कि सैया भय कोतवाल तो डर काहे का। बीते कुछ महीनों के दौरान कई फिल्में, कई फिल्मकार, कई कलाकार, कई फनकार इनके निशाने पर रहे। यह सिलसिला थमने की बजाय विस्तार पा रहा है। जोर जबरदस्ती या धमकी देकर ये लोग किसी का भी शो रद्द करा देते हैं, किसी की फिल्म उतरवा देते हैं, किसी को शहर में कार्यक्रम करने से रोक देते हैं। सब कुछ खुल्लम खुल्ला और डंके की चोट पर, ऐसे जैसे इन्हें किसी की परवाह ही ना हो। नाम कहीं वीएचपी का आता है, कहीं BajrangDal का आता है, कहीं किसी हिंदू सेना का आता है, कहीं किसी छुटभैये हिंदुत्ववादी संगठन का आता है। फितरत भी सबकी एक है, डीएनए भी सबका एक है। नफरत, नफरत और सिर्फ नफरत। एक धर्म के झंडा बरदार बनकर दूसरे धर्म के लिए जहर उगलना और यह सब करके अपनी ताकत का इजहार करना। ताजा मामला गुरुग्राम का है, जहां कल ही एक क्लब वाले को धमकाकर मशहूर कॉमेडियन का शो रद्द करा दिया गया। Kunal Kamra का नाम तो शायद आपने सुना ही होगा, वही स्टैंड अप कॉमेडियन। दुनिया भर में उनके शोज होते रहते हैं। देश के कई शहरों में कामरा के प्रशंसक हैं, मुरीद हैं, लिहाजा उनके कार्यक्रमों की बुकिंग होती रहती है। लेकिन कामरा बीते कुछ सालों से हिंदुत्ववादियों को फूटी आंखों नहीं सुहाते। वजह, कामरा इस दौर के दरबारी कलाकारों, फनकारों और बहुत हद तक मक्कारों की तरह मौजूदा निजाम के सामने दंडवत नहीं होते, बल्कि अपने सटायर से उन पर तीखा प्रहार करते हैं। मीडिया के चाटुकार चेहरों को भी अक्सर अपने निशाने पर रखते हैं। यही किसी को पसंद नहीं। बहाने जो भी हों, लेकिन वजह हिंदुत्ववादी एजेंडे पर कामरा का मुफीद नहीं बैठना है। तो कल क्या हुआ जिसकी वजह से आज मैं यह वीडियो कर रहा हूं। गुरुग्राम के सेक्टर उन्नीस में, उनतीस में एक मशहूर बार है, स्टूडियो एक्सो बार। इस बार में 17 और 18 सितंबर को Kunal Kamra का live शो होना था। बार की तरफ से इंस्टाग्राम पेज पर कामरा live के नाम से शो को प्रमोट भी किया जा रहा था। टिकट वगैरह की जानकारी शेयर की जा रही थी। कुणाल दिल्ली आने की तैयारी कर रहे थे।
तभी कल यानी शुक्रवार को बजरंग दल और बीएचपी से जुड़े कुछ लोगों ने गुरुग्राम के डीसी को एक ज्ञापन देकर इस शो को रद्द करने की मांग की। कहा गया कि कामरा हिंदू देवताओं का मजाक उड़ाते हैं, इससे शहर में तनाव हो सकता है। डीसी को लिखी इस चिट्ठी में एक तरह की चेतावनी दी गई कि अगर शो को तत्काल प्रभाव से रद्द नहीं किया गया तो बजरंग दल और बीएचपी के लोग विरोध प्रदर्शन कर सकते हैं। चिट्ठी मेरे हाथ में है, अजीत सिंह जिला अध्यक्ष की तरफ से उपायुक्त को चिट्ठी लिखी गई और जिसमें एक तरह से मैं अगर कहूं तो सीधे-सीधे चेतावनी है कि गुरुग्राम में तनाव हो सकता है। कुणाल के खिलाफ गुरुग्राम में एक एफआईआर भी दर्ज करा दी गई। इससे पहले बुधवार को ही बजरंग दल के 8-10 लोग बार पहुंच गए और बार मालिकों को शो रद्द करने की चेतावनी दी। मजे की बात यह है कि इस ग्रुप में वही लोग थे जो गुरुग्राम में कई जगहों पर नमाज पढ़े जाने को लेकर काफी हंगामा और विरोध प्रदर्शन कर चुके हैं। उनके वीडियो कई बार वायरल हो चुके हैं। इन लोगों ने बार के बाहर खड़े होकर बाकायदा तस्वीरें खिंचवाई ताकि अपने ग्रुप में बता सकें कि हम शो कैंसिल करने के लिए धमकी देने गए थे। तस्वीरें स्क्रीन पर आप इन सब की देख रहे हैं। नतीजा यह हुआ कि मैनेजमेंट ने शो कैंसिल करने का फैसला किया क्योंकि वो कोई जोखिम मोल लेना नहीं चाहते। बार के जीएम ने इंडियन एक्सप्रेस को कहा है, उनके हवाले से मैं एक्सप्रेस में खबर देख रहा था, आज ही छपी है, जिसमें जीएम ने कहा कि बजरंग दल के कुछ लोग आए थे, उन्होंने शो को बंद कराने की धमकी दी, हमें क्लब चलाना है या बार चलाना है, इसलिए हमको रिस्क नहीं लेना चाहते, कोई झंझट नहीं चाहते, इसलिए हमने शो कैंसिल कर दिया। ये पूछने पर पुलिस में, ये पूछने पर कि क्या पुलिस में आपने कोई शिकायत की, उन्होंने कहा हमने कोई शिकायत नहीं की, हमने टिकट कैंसिलेशन के लिए प्रोसेस शुरू कर दिया है। अब इसी से समझ लीजिए कि चंद लोग एक बार पहुंचते हैं, बार मालिकों को धमकाते हैं, कामरा का शो कैंसिल नहीं करने पर नतीजे भुगतने की चेतावनी देते हैं, बार के बाहर खड़े होकर फोटो खिंचवाते हैं, यानी सब कुछ डंके की चोट पर पूरे धौंस के साथ करते हैं और शो कैंसिल हो जाता है। न पुलिस की कोई भूमिका रह जाती है, न प्रशासन और न सिस्टम का। अगर सिस्टम कहीं है तो है भी कि नहीं पता नहीं। इसके बाद इन हिंदुत्ववादी संगठनों की हिम्मत देखिए। वीएचपी के नेता इंडियन एक्सप्रेस से बातचीत में कह रहे हैं, जो खबर में पढ़ रहा था, कि ऐसे हेट मोंगर के खिलाफ, ऐसे हेट मोंगर के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। इनके हिसाब से Kunal Kamra हेट मोंगर है, मतलब जो हेट मोंगर का काम कर रहे हैं वो कानून को ठेंगे पर रखकर चल रहे हैं, और एक कॉमेडियन जो दुनिया भर में अपने स्टेज शो के लिए मशहूर है वो हेट मोंगर हो गया। आपको याद ही होगा कि फैक्ट चेकर जुबैर के खिलाफ सीतापुर में मुकदमा इसी बात को लेकर हुआ था कि जुबैर ने हेट मोंगर को हेट मोंगर कह दिया। हेट मोंगर मतलब नफरत का सौदागर, और इस चक्कर में जुबैर को जेल जाना पड़ा।
और जुबैर को जेल जाना पड़ा उन लोगों को हेट मॉन्गर कहने की वजह से जिनकी हेट स्पीच सार्वजनिक तौर पर वायरल है, यूट्यूब पर है, Twitter पर है, Facebook पर है। और नफरत की बात, मारने काटने की बात, एक धर्म को टारगेट करने की बात, तमाम ऐसी बातें जिसके आधार पर जिन्हें सलाखों के पीछे होना चाहिए, वो खुद को संत कहते हैं, महात्मा कहते हैं, और उन्हें अगर हेट मॉन्गर कह दिया जुबैर ने उनके वीडियो को ट्वीट करते हुए, तो जुबैर को सलाखों के पीछे जाना पड़ा। वही इस मामले में भी Kunal Kamra को हेट मॉन्गर वो लोग कह रहे हैं जो दरस, जो, जो दरअसल हेट की राजनीति करते हैं या हेट फैलाने का काम करते हैं, या उनका पूरा जो उपक्रम है, जो तरीका है, वो हेट के इर्द गिर्द है। Kunal Kamra ने जब उन्हें जानकारी मिली होगी, आज सुबह के अखबार में दिखा मुझे कि उन्हें तब तक नहीं जानकारी थी, लेकिन अभी उन्होंने देर रात को शायद ट्वीट किया है इस शो के कैंसिल होने के बाद। अंग्रेजी में ट्वीट है, स्क्रीन पर लगा रहा हूं, जिसमें Kunal Kamra ने लिखा, पहली लाइन मैं हिंदी तर्जुमा कर रहा हूं, कि वो हमारी संस्कृति का मजाक उड़ाता है, क्लेम, दावा, वो मतलब Kunal Kamra. अगली लाइन, वो हमारे देवताओं का मजाक उड़ाता है, ऐसा हम सोचते हैं, मतलब उनके तरफ से कहा गया, कह रहे हैं, लिख रहे हैं कौन, कुणाल। हमारे पास कोई सबूत नहीं, लेकिन हमारी शांति भंग हो सकती है। तीसरी लाइन लिखा, 12 of us don't want the show to happen and 500 have got tickets to watch it. 12 लोग नहीं चाहते थे शो हो, 500 लोगों ने टिकट लिया था। So what should the authorities do? UPSC question 10 marks. तो ऐसे समय में अथॉरिटीज को क्या करना चाहिए, ये Kunal Kamra ने लिखा है। और Kunal Kamra के साथ ऐसा पहली बार नहीं हुआ है, बीते, जैसे मैंने शुरू में कहा, 2-3-4 सालों से निशाने पर है। एक ट्वीट Kunal Kamra का देख रहा हूं दिसंबर का 2021 का, 1 दिसंबर का, जब बेंगलुरु में उनका शो कैंसिल हुआ था और उसके पहले लगातार अलग-अलग शहरों में उनके शो कैंसिल हो रहे थे, तब Kunal Kamra ने लिखा था कैंसिलिंग कॉमेडी शोज 101, मतलब 101 शोज कैंसिल हुए थे Kunal Kamra के 1 दिसंबर 2021 तक, और उसके बाद से 8 महीने से ज्यादा, 9 महीने बल्कि हो गए। तो इसी से आप अंदाजा लगाइए कि क्या स्थितियां बन रही है। और ऐसे कुछ कॉमेडियन जेल भी आए, मुनव्वर फारूकी। अभी मुनव्वर फारूक, फारूकी का हैदराबाद में एक शो था और मुनव्वर फारूकी का शो ना हो इसके लिए जो वहां के बीजेपी के विधायक टी राजा सिंह हैं, उन्होंने विरोध किया। एक वीडियो पैगंबर के बारे में, प्रॉफिट मोहम्मद के बारे में आपत्तिजनक वीडियो रिलीज किया, उसके बाद उन्हें जेल भी जाना पड़ा, वो अलग कहानी है। और मुनव्वर फारूकी के शोज हर शहर में कैंसिल हो रहे हैं, उन पर भी इसी तरह के आरोप हैं। अब सवाल यह उठता है कि इस दौर में क्या अभिव्यक्ति की आजादी कॉमेडियंस को, कलाकारों को या फनकारों को नहीं है? क्या आलिया भट्ट और रणबीर कपूर अगर जाना चाहें उज्जैन महाकाल के दर्शन के लिए तो उन्हें चंद लोग, 10 20 25 लोगों की जमात उन्हें दर्शन से रोक दे और उन्हें लौटना पड़ जाए और सरकार देखती रह जाए, पुलिस उन्हें उचित व्यवस्था न करे और उनकी गिरफ्तारी न हो जो उन्हें रोक रहे हैं। तो ऐसी चीजें देश में लगातार अलग-अलग शहरों में होती रही हैं, हो रही हैं। फिल्मों के बहिष्कार की का सिलसिला बीते आप कुछ महीनों से लगातार देख रहे हैं। इसकी वजह क्या है? कभी ठंडे दिमाग से सोचिएगा। सिर्फ एक कट्टर हिंदुत्व और एक धर्म विशेष से नफरत, इसके अलावा कोई वजह नहीं। और इन्हें सरपरस्ती मिलती है या इन्हें संरक्षण मिलता है उन्हीं सब लोगों से, उन्हीं सत्ताधीशों से जिनका नाम मैंने शुरू में ले लिया है। और इन सबको पता है कि ये जोर जबरदस्ती भी करेंगे। अगर इस गुरुग्राम के इस बार में Kunal Kamra का शो होता, बार मालिक या बार के मैनेजर स्टैंड लेते कि हम शो कैंसिल नहीं करेंगे, तो कोई शक नहीं कि बार के बाहर तोड़फोड़ मच जाती, 100 200 25 लोग जाकर पत्थरबाजी करते, कुछ भी हो सकता था। पुलिस भी, पुलिस का काम है सुरक्षा देना, पुलिस का काम है कि ऐसे जो हुल्लड़बाज हैं उनको टाइट करना और चेतावनी देना कि कायदे कानून तुम अपने हाथ में नहीं ले सकते, लेकिन पुलिस भी सरेंडर करती है। सवाल यह उठता है कि अगर किसी ने भावनाओं को आहत किया अपने कॉमेडी से, शो से, उसके लिए कानूनी रास्ता है अगर ऐसा है तो। लेकिन यह तरीका कौन सा है कि हम शोज नहीं होने देंगे, हम स्टेज परफॉर्मेंस नहीं करने देंगे, हम उज्जैन महाकाल का दर्शन नहीं करने देंगे, हम जो चाहेंगे सो करेंगे, हम ही तय करेंगे। हम कायदे कानून संविधान सबसे ऊपर है। क्यों? क्योंकि हम कट्टर हिंदुत्ववादी हैं और देश में हिंदू हृदय सम्राट का राज। बहरहाल देखते हैं कब तक चलता है। फिलहाल इस वीडियो को खत्म करते हैं, फिर मुलाकात होगी ऐसे ही किसी वीडियो में। और जब तक हम बोल सकते हैं तब तक हम बोलते रहेंगे, क्योंकि बोलना तो है। नमस्कार।